Kreditbee एप्लीकेशन से दोबारा से लोन के लिए अप्लाई करने के लिए अपने अकाउंट को लॉगिन करना होगा। तो लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद मोबाइल नंबर डालकर कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगी, उस ओटीपी को यहाँ पर फिलअप करना है। उसके बाद यहाँ पर सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपके लिए सभी परमिशन को अलाउ करना होगा। I agree की ऑप्शन पर क्लिक करके उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। अगर आपने सारे लोन का भुगतान आपने कर चुका है, जैसे कि आपने Kreditbee एप्लीकेशन से लोन के लिए अप्लाई किया था और उसका पूरा भुगतान हो चुका है, तो दोबारा से लोन के लिए अप्लाई करने के लिए आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आता होगा। आपके सामने सभी लोन ऑफर खुलकर आते होंगे। जो भी आपके अनलॉक हैं तो उनको पहले समझना है कि लोन कौन-कौन से आखिर अनलॉक हैं। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहला लोन है मेरा 3 लाख का। इसको मैं सैलरी बेस पर ले सकता हूँ क्योंकि इसको बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करने का ऑप्शन आ रहा है। और यहाँ पर अगर आपकी सैलरी बेस है तभी आप इस 3 लाख के लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा लोन है 1,20,000 का, जो फ्लेक्सिबल personal loan है। इसको आप डायरेक्ट बिना सैलरी के अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। उसके बाद 1 लाख का है परचेज ऑन ईएमआई। यहाँ पर परचेज ऑन ईएमआई का मतलब है जैसे कि आप फ्लिपकार्ट का, अमेजोन का, मिंत्रा का, जैसे बहुत सारे शॉपिंग एप्लीकेशन है उसका ई वाउचर यहाँ से परचेस कर सकते हैं। लेकिन आपको पैसा चाहिए बैंक में ट्रांसफ़र करने का, तो यहाँ पर लिखा है फ्लेक्सिबल personal loan 1,20,000 का। इसको मैं लेकर आपके सामने दोबारा से दिखाऊंगा। तो यहाँ पर मैं गेट नाउ के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद मेरे सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर फिर से गेट नाउ के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। जो भी लोन अमाउंट होगा आपका ऊपर दिखाई देता होगा और जो भी लोन की ईएमआई होगी वो भी दिखाई देती होगी और जितने मंथ के लिए लोन आपके लिए मिलता होगा वो भी यहाँ पर दिखाई देता होगा। जैसे कि मेरे केस में मुझे 12 मंथ के लिए 1,20,000 रुपये का लोन मिल रहा है और ग्यारह हज़ार दो सौ इकतीस रुपये की मेरी ईएमआई है। अगर मैं 1,20,000 लेना चाहता हूँ तो एक हज़ार बीस हज़ार ले, ले सकता हूँ। अगर मैं इसको कम लेना चाहता हूँ तो 5,000 भी ले सकता हूँ, 10,000 भी ले सकता हूँ, जितना अमाउंट चाहे उतना ले सकता हूँ। उसी के हिसाब से ईएमआई कन्वर्ट होती रहेंगी। तो मैं 1 लाख का 20,000 का लोन अप्लाई करने के लिए व्यू एंड समरी के चार्ज के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद मेरे सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। अब यहाँ पर बोल रहे हैं कि आपको जो लोन अमाउंट है अगर 1,20,000 का लेते हैं तो एक लाख बारह हज़ार सात सौ पच्चीस रुपये आपके बैंक अकाउंट में 12 मंथ के लिए मिलेगा और बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दूं, यहाँ पर बहुत ध्यान से आपके लिए समझना है। 1699 यहाँ पर बाई ईएमआई प्रोडक्ट यहाँ पर 1699 जा रहे हैं, इसको भी आपके लिए अनटिक करना है। और यहाँ पर क्रेडिट 40 रुपये के जी जा रहे हैं, इनको इसको भी अनटिक करना है। और यहाँ पर आपके लिए अप्लाई कूपन कोड का एक ऑप्शन मिल जाएगा, इसको भी अप्लाई करना होगा। तो यहाँ पर दोनों टिक को मैंने हटा दिया है, 1600 यहाँ पर 99 को और यहाँ पर 40 रुपये को। तो यहाँ पर टोटल अमाउंट जा रहा है मेरे बैंक में अब एक लाख चौदह हज़ार चार सौ चौबीस रुपये। अब यहाँ पर मैं प्रोसेसिंग फीस को कम करने के लिए यहाँ पर अप्लाई कूपन को अप्लाई करना होगा। आपके लिए बता दूं कि मेरे यूट्यूब चैनल पर आपके लिए बहुत सारी वीडियो मिल जाएंगी जिससे आपके लिए एक प्रोसेसिंग फ़ीस जाती है, जैसे कि यहाँ पर जा रही है बयालीस सौ रुपये, तो इसमें काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट मिल जाता है अगर आप कूपन कोड को अप्लाई कर देते हैं तब। तो मेरे यूट्यूब चैनल पर आपके लिए काफ़ी ज़्यादा वीडियो मिल जाएंगी अप्लाई कूपन से रिलेटेड, तो आपके लिए एक एक करके अप्लाई करके देख लेना है। तो यहाँ पर मैं चलिए कूपन कोड को अप्लाई कर देता हूँ। यहाँ पर सी ऐसी हंड्रेड एक हज़ार लिखकर अप्लाई कर देता हूँ। तो यहाँ पर मुझे कूपन कोड का अप्लाई करने का यहाँ पर ऑफर मिला है सोलह सौ अस्सी रुपये मुझे डिस्काउंट मिल चुका है। तो सोलह सौ अस्सी रुपये डिस्काउंट मिल चुका है। अब मेरे बैंक अकाउंट में जाएगा एक लाख सोलह हज़ार चार सौ सात रुपये। तो यहाँ पर क्लियर यहाँ पर आपके लिए इस प्रकार से अप्लाई करना है, जैसे कि इसको अनटिक करना है, इसको भी अनटिक करना है और यहाँ पर कूपन कोड को अप्लाई कर देना है। तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट मिल जाएगा और आपके बैंक अकाउंट में ज़्यादा पैसे ट्रांसफ़र किए जाएंगे। यहाँ पर टोटल अब जो भी इंटरेस्ट रेट जाएगा उसको आप कम नहीं कर सकते हैं, जितना मैंने कम करके दिखाया है उतना ही कर सकते हैं, क्योंकि अब प्रोसेसिंग फ़ीस में कम डिस्काउंट मिला है। अगर आपके लिए हंड्रेड परसेंट डिस्काउंट मिल जाता है तो प्रोसेसिंग फ़ीस बिल्कुल भी जीरो हो जाएगी। तो इस लोन को लेने के लिए यहाँ पर व्यू और रिपेमेंट शेड्यूल के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर सभी ई एम आई आ जाएंगे, जो भी आपकी ई एम आई बनकर आती होंगी पर मंथ के हिसाब से। अब आपके लिए देख लेना कि किस मंथ में कितनी ई एम आई जाएगी और उसके बाद लोन लेने के लिए कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर लोन का मतलब कि पर्पस सेलेक्ट करना होगा कि आप किसके लिए लोन लेना चाहते हैं, जैसे कि एजुकेशन के लिए, personal loan जैसे भी लेना चाहते हैं उसको सिलेक्ट करना होगा। चलिए इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर इतने सारे पर्पस आ रहे हैं, जैसे कि मेडिकल के लिए लेना चाहते हैं या वेंडिंग के लिए, एजुकेशन के लिए, शॉपिंग के लिए दोस्तों, या दोस्तों personal loan या बाइसाइकिल परचेस के लिए। तो मैं यहाँ पर पर्सनल रीजन को सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर टिक के ऑप्शन पे क्लिक करके कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ मेरे सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। जो भी आपकी बैंक अकाउंट लिंक की होगी, आपने जो भी पहले लोन लिया है तो वो आपकी यहाँ पर आती होगी। अगर आप इस बैंक अकाउंट में ना लेकर दूसरी बैंक अकाउंट में लेना चाहते तो एंड सेविंग बैंक अकाउंट पर क्लिक करके दूसरी बैंक में भी आप लोन ले सकते हैं। लेकिन आप इसी बैंक में लेना चाहते हैं तो इसके बाद लिए आप, आपके लिए क्या करना होगा, कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आएगा। यहाँ पर साइन लोन एग्रीमेंट आपके लिए करना होगा, जैसे कि आपके लिए डिजिटल साइन करने होंगे फेस आईडी से, जो आपके सेल्फी जिसे हम सेल्फी कहते हैं। तो आपके लिए सेल्फी एक अपलोड करनी होगी, तो प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, view and agreement and sign के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। नीचे आपके लिए टिक का ऑप्शन, तीनों के टिक के ऑप्शन पे क्लिक करके साइन नाउ के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। आपके यहाँ पर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगी, उस ओटीपी को आपके लिए यहाँ पर फिलअप करना है। उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर अपनी एक फेस आईडी को मतलब कि वेरीफाई कराना होगा, मतलब कि एक सेल्फी को अपलोड करना होगा। तो यहाँ पर कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पर दोस्तों टेक सेल्फी के ऑप्शन पे क्लिक करके आपके लिए सेल्फी को अपलोड कर देना है। उसके बाद सेल्फी जैसी ही अपलोड आपकी हो जाती है, आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाता है। डिजिटल साइन आपके सक्सेसफुल हो चुके हैं। उसके बाद प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। Your loan will be proceed in एक हॉर्स, मतलब कि एक घंटे के अंदर आपके इस बैंक अकाउंट में पैसे को ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। लेकिन दोस्तों एक घंटा नहीं लगता है, अधिकतर केस में एक घंटा लग जाता है, वरना आपके बैंक अकाउंट में दो से तीन मिनट के अंदर पैसे को ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। तो इस प्रकार से हम दोबारा से Kreditbee एप्लीकेशन से loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। I hope मेरे द्वारा बताई गई जानकारी आपके लिए पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।